बहुजन नायक Lalai Singh Yadav, जो उत्तर भारत के पेरियार कहलाए, कृपया इस वीडियो को आप लोग हमारे साथ ध्यान से अंत तक जरूर देखें और पढ़ें। तो चलिए शुरू करते हैं। पेरियार Lalai Singh Yadav भारत में ब्राह्मणवादी पितृसत्ता के खिलाफ सड़क से लेकर अदालत तक लड़ाई लड़ने वाले अगुआ नायकों में एक रहे हैं। उन्हें हिंदू जाति व्यवस्था से इतनी नफरत थी कि उन्होंने अपने नाम से यादव शब्द तक हटा दिया था। वे हिंदी पट्टी में उत्तर भारत के पेरियार के रूप में प्रसिद्ध हुए। दरअसल ललई सिंह पेरियार की चर्चित किताब सच्ची रामायण को हिंदी में लाने और उसे पाबंदी से बचाने के लिए लंबा संघर्ष करने वाले बहुजन क्रांति के नायक हैं। उन्नीस सौ अड़सठ में ललई सिंह ने the Ramayana a true reading का हिंदी अनुवाद कराया और उसे सच्ची रामायण नाम से प्रकाशित करवाया। पेरियार की सच्ची रामायण का हिंदी अनुवाद आते ही उत्तर भारत में एक बड़ा तूफान उठ खड़ा हुआ। इस किताब की इतनी चर्चा हुई कि हिंदू धर्म के तथाकथित रक्षक भड़क उठे और इसके विरोध में सड़कों पर उतर आए। नतीजतन तत्कालीन उत्तर प्रदेश सरकार ने दबाव में आकर 8 दिसंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को धार्मिक भावनाएं भड़काने के आरोप में किताब को जब्त कर लिया और यह मामला इलाहाबाद हाई कोर्ट में पहुंच गया। ब्राह्मणवाद के खिलाफ आजीवन संघर्ष करने वाले बहुजन नायक पेरियार ललई सिंह का जन्म 1 सितंबर 1911 को कानपुर देहात के झींझक रेलवे स्टेशन के पास कठारा गांव में हुआ। उन्नीस सौ सैंतीस में वह मध्य प्रदेश के ग्वालियर के सशस्त्र पुलिस बल में सिपाही के रूप में भर्ती हुए, लेकिन कांग्रेस के स्वराज का समर्थन करने के कारण, जिसे ब्रिटिश हुकूमत में जुर्म माना जाता था, उन्हें दो साल बाद बर्खास्त कर दिया गया। हालांकि अपील पर उन्हें बहाल कर दिया गया। उन्होंने ग्वालियर में 1946 में नॉन गजेटेड मुलाजिमान पुलिस एंड आर्मी संघ की स्थापना की, जिसका मकसद उच्च अधिकारियों से लड़ते हुए पुलिसकर्मियों की समस्याएं उठाना था। ललई सिंह ने साल 1946 में सिपाही की तबाही नामक एक किताब लिखी। हालांकि यह प्रकाशित तो नहीं हो पाई, लेकिन उसे टाइप करते हुए सिपाहियों में बांट दिया गया। हालांकि सेना इंस्पेक्टर जनरल को जैसे ही इस किताब के बारे में पता चला तो उनकी ओर से उसे जब्त कर लिया गया। करीब एक साल बाद ललई सिंह ने ग्वालियर पुलिस और आर्मी में हड़ताल करा दी, जिसके चलते उन्हें 29 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को गिरफ्तार कर लिया गया। उन पर मुकदमा चलाया गया और उन्हें पाँच साल की सश्रम सजा सुनाई गई। वह नौ महीने तक जेल में रहे। भारत के आज़ाद होने पर ग्वालियर स्टेट के भारत गणराज्य में विलय के बाद वह 12 जनवरी 1948 को जेल से रिहा कर दिए गए। साल 1950 में सरकारी सेवा से मुक्त होने के बाद ललई सिंह ने अपना जीवन पूरी तरह बहुजन समाज की मुक्ति के लिए समर्पित कर दिया। उन्हें इसका आभास हो चुका था कि ब्राह्मणवाद के खात्मे के बिना बहुजनों की मुक्ति नहीं हो सकती। इसके बाद पेरियार से पहली मुलाकात के ही समय ही ललई सिंह ने उनकी पुस्तक रामायण ए ट्रू रीडिंग को हिंदी में प्रकाशित करने का मन बना लिया था। इसके लिए उन्होंने पेरियार से चर्चा की और उन्हें सहमति मिल गई। उन्नीस सौ अड़सठ में ही ललई सिंह ने the Ramayana a true reading का हिंदी अनुवाद कराकर सच्ची रामायण नाम से प्रकाशित कराया, जिसको लेकर काफ़ी बवाल हुआ और हिंदूवादियों ने विरोध जताया और सरकार ने किताब को जब्त कर लिया। मामला इलाहाबाद हाई कोर्ट में गया। यूपी सरकार की तरफ से कोर्ट में कहा गया कि यह किताब विशाल हिंदू जनसंख्या की पवित्र भावनाओं पर प्रहार करती है और लेखक ने खुली भाषा में राम और सीता एवं जनक जैसे दैवी चरित्रों पर कलंक मढ़ा है, इसलिए इस किताब पर प्रतिबंध लगाना जरूरी है। इस पर ललई सिंह यादव के वकील बनवारी लाल यादव ने सच्ची रामायण के पक्ष में जबरदस्त पैरवी की। 19 जनवरी 1971 को हाई कोर्ट से वह केस जीते। कोर्ट ने किताब जब्ती की आदेश निरस्त कर दिया और सरकार को निर्देश दिया कि वह सभी जब्त पुस्तकें वापस करें, साथ ही ललई सिंह को तीन सौ रुपये मुकदमे का खर्च दिया जाए। बाद में यूपी सरकार इलाहाबाद हाई कोर्ट के निर्णय के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट अपील में गई। सुप्रीम कोर्ट में उत्तर प्रदेश बनाम ललई सिंह यादव नामक फैसला 16 सितंबर 1976 को आया, जो कि पुस्तक के प्रकाशक के पक्ष में रहा। सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को सही माना और राज्य सरकार की अपील को खारिज कर दिया। सच्ची रामायण के पक्ष में मुकदमा जीतने के बाद वह दलितों के नायक बन गए। उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में हिंदू धर्म का त्याग कर बौद्ध धर्म अपना लिया और अपने नाम से यादव शब्द हटा दिया। इसके पीछे उनकी गहरी जाति विरोधी चेतना थी, जिसका मकसद जाति विहीन समाज के लिए संघर्ष था। उन्होंने बौद्ध धर्मानुयायी बहुजन राजा अशोक के आदर्श को ध्यान में रखते हुए अशोक पुस्तकालय नाम से प्रकाशन संस्था कायम की और अपना प्रिंटिंग प्रेस लगाई, जिसका नाम सस्ता प्रेस रखा। उन्होंने पाँच नाटक लिखे, अंगुलीमाल नाटक, शंबूक वध, संत माया बलिदान, एकलव्य और नाग यज्ञ नाटक। गद्य में भी उन्होंने तीन किताबें लिखी, शोषितों पर धार्मिक डकैती, शोषितों पर राजनीतिक डकैती एवं सामाजिक विषमता कैसे समाप्त हो।
ललई सिंह के साहित्य ने बहुजनों में ब्राह्मणवाद के विरुद्ध विरोधी चेतना पैदा की और उनमें श्रमण संस्कृति और वैचारिकी का नवजागरण किया। एक सामाजिक कार्यकर्ता, लेखक और प्रकाशक के रूप में उन्होंने अपना पूरा जीवन ब्राह्मणवाद के खात्मे और बहुजनों की मुक्ति के लिए समर्पित कर दिया। सात फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे को उन्होंने अंतिम विदा ली। अगर आपको बहुजन नायक ललई सिंह जी के बारे में यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे आप अपने दोस्तों जानकारों में व्हाट्सएप, फेसबुक पर ज़रूर शेयर करें और उन्हें भी शेयर करने को कहें। धन्यवाद।